नामांकन के पाँचवें दिन विधायक प्रत्याशियों द्वारा नामांकन पत्र लेने और जमा कराने का दौर चलता रहा। वहीं वैशाली नगर क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे प्रत्याशी ने जनसंपर्क पर सिर्फ राष्ट्रीय पार्टियों का विस्तार दिखाए जाने का आरोप लगाते हुए बाकी का क्यों नहीं दिखाए जाने पर सवाल उठाए।
आगामी विधानसभा चुनाव के चलते durg शहर के जिला कलेक्ट्रेट परिसर में नामांकन पत्र लेने और जमा कराने के आज पाँचवें दिन भी सिलसिला चलता रहा। इस कड़ी में एसयूसीआई कम्युनिस्ट पार्टी की ओर से विधायक प्रत्याशी के रूप में durg शहर से आत्माराम साहू और धमतरी शहर से गीता सारथी ने अपना नामांकन पत्र लिया। इस दौरान bhilai वैशाली नगर विधानसभा से निर्दलीय प्रत्याशी हेमंत केसरिया ने अपना नामांकन पत्र लेकर durg जनसंपर्क विभाग पर भेदभाव किए जाने का आरोप लगाते हुए कहा कि जनसंपर्क विभाग सिर्फ राष्ट्रीय पार्टी का विवरण दर्शाकर सिर्फ उनका प्रचार प्रसार कर रहा है, बाकी निर्दलीय किसी भी पार्टी के बारे में कोई जानकारी और फोटो वीडियो नहीं पोस्ट कर रहा। इस बात को लेकर उन्होंने भारत निर्वाचन से शिकायत करने की बात कही। इस संबंध में मीडिया को दोनों ही प्रत्याशियों ने अपनी प्रतिक्रिया इस प्रकार दी।
और वैशाली नगर का जो समस्या के लिए मैंने खड़ा हुआ है, वैशाली नगर एरिया में जैसे नाली जो है वो ना पक्का नाली नहीं बना हुआ है और जो उधर के जो बच्चे हैं वैशाली नगर क्षेत्र के बच्चे, वो कोचिंग करने के लिए आईपीएस आईपीएस कलेक्टर बनने के लिए तो उनको पढ़ाई करना है तो उनको सेक्टर एरिया माना पड़ता है। उस एरिया में वैशाली नगर एरिया में कहीं नहीं है। तो मुझे ये मजबूरी में मैं मैं सामाजिक कार्यकर्ता हूँ, मैंने मजबूरी में राजनीति पार्टी में भाग लिया है इस बार, क्योंकि समस्या बहुत ज़्यादा है वहाँ पे। वैशाली नगर में कच्चा नाली का है, बच्चों का जैसे ई एस I C hospital नहीं है, जबकि उस एरिया में सबसे ज़्यादा मजदूर लोग इंडस्ट्रियल एरिया में काम करते हैं। तो इसके लिए मैंने फॉर्म सबमिट किया है। और जनसंपर्क विभाग जो है वो राष्ट्रीय पार्टियों का ही अपने उसमें दिखा रहा है और हमारे जो छोटे दल का उसमें नहीं दिखा रहा है, प्रचार प्रसार में वो लगे हुए हैं, जबकि पैसा सभी का लिए हुए हैं। हाँ, भेदभाव तो हो रहा है, हमारे लोग राष्ट्रीय पर उनका दिखा रहे राष्ट्रीय पार्टियों का, हमारा नहीं दिखा रहे, तो वो गलत है उनके विभाग से।
हम durg शहर में, durg शहर के प्रत्याशी और durg शहर में आज भी मूलभूत समस्याएँ से लोग परेशान हैं। durg जो है तमाम मंत्रियों का गढ़ होने के बाद भी अछूता है। इसके खिलाफ आम जनता में काफ़ी आक्रोश है और हमारी पार्टी के तरफ से हम लगातार जन आंदोलन कर रहे हैं और यही जन आंदोलन को एक नीति के रूप में विधानसभा तक लेके जाने के लिए हम S U C I communist की तरफ से उम्मीदवार हैं। हम जो मुख्य मुद्दे हैं durg सहित, durg सिटी सहित पूरे राज्य की बेरोजगारी के जो समस्या है, इलाज महँगा होते जा रहा है, लगातार फीस वृद्धि हो रही है, निजीकरण हो रहा है। इसके अलावा जो दैनिक जीवन की जरूर-, ज़रूरतें हैं, पेंशन बहुत कम है, वृद्धा का, निराश्रित का, ये जो पेंशन है, पेंशन बढ़ना चाहिए। आम गलियों में रोड, नाली, सड़क, बिजली, पानी की समस्या आज भी बनी हुई है यथावत।
ये जो मूलभूत समस्या है, इसके अलावा कई लोगों को घर नहीं मिला है, आवास की समस्या है, पट्टा की समस्या है। इन तमाम मुद्दों को लेकर के हम ये आंदोलन को आगे बढ़ा रहे हैं। हमारी S U C I communist party की तरफ से durg शहर और धमतरी शहर से हम दो जगहों पर चुनाव लड़ रहे हैं। हमारी पार्टी की तरफ से हमारा जो आंदोलन चल रहा है ये सिर्फ दो सिटी को लेकर नहीं है, पूरे देश सहित पूरे राज्य में हमारा आंदोलन चल रहा है। और चूंकि ये लड़ाइयाँ सड़क में होती है तो ये आम जनता का जो आवाज़ है इसे विधानसभा तक ले जाने के लिए हम ये चुनाव लड़ रहे हैं।
durg से नसीम फारूकी की report.